हेलो एवरीवन, वेलकम अगेन इन लंडवरे देतीमन, गौर्मेंट आफ राजिस्वान की तरफ से वेकैंसी निकली है, जहां केवल महलाओं की भरती का विग्यापन जारी हुआ है, योगेता यहाँ पर क्या मांगी गई है, यदि आपने मिनिमम क्वालिफिकेशन आपकी द आप लोगों की ना ही कोई इंटर्व्यू आपका रहने वाला है, तो नोटिफिकेशन जो है, वो कहां से रिलीज हुआ है, तो कारेल है, मुक्चिकिस साहिवम, स्वास्ते अधिकारी अलवर से ये वेकैंसी आई है, इसी तरीके से हर जिले से जो है, वो वेकैंसी जैसे आपन जारी हुआ है, तो यहाँ पर ब्लॉक वार जो है, वो रिक्त पदों हेतु, आंगनवाडी केंदरों के नाम है, जिस भी आंगनवाडी केंदर में जो है, वो आप लोगों को जाना है, तो उसी के लिए आप फॉर्म फिल करेंगे, यहाँ पर सबसे पहले जो है, यह पर दस्वी जो है, वो मांगी गई है, कम से कम आपने दस्वी तो की ही हो, इसके अलावा अगर आपने बार्वी, ग्रेजुएशन, बी एड, रस, इाइट या कोई कम्प्यूटर डिप्लोमा किया है, तो मेरिट आधार पर यहाँ पर सेलेक्शन होगा, कोई एक्जाम नही होगा, कोई इंटर्व्यू नहीं होगा, तो जितने ज्यादा अधिक माक्स जो है, वो जिस भी स्टूडेंट के बनेंगे, तो उसके अकॉर्डिंग उसका सेलेक्शन जो है, वह होगा, ग्रामिय शेत्र में अगर किसी महला ने आवेदन करना है, तो उस आंगनवाडी के इ महला अगर आवेदन करना चाती है, तो सस्राल और मायके, दोनों से ही आवेदन कर सकती है, ठीक है, किसी एक जगे से, अगर उसको मायके से करना है, तो मायके से आवेदन करे, सस्राल से करना है, तो सस्राल से करे, विध्यप्ति चारी होने की तिती तक आवेदक की जो तो आप लोगों को सारी चीज़ें जो है वो देखनी होगी दो ही पेजों की पीडियो फाइल है तो मैं आप लोगों को में चीज़ें सारी बताती हुई जाओंगी आप लोग सुनते हुए जाईए फॉर्म में अगर कोई भी मिस्टेक आप करते हैं तो आपका आविदन पत्र जो है वो निरस्त कर दिया जाएगा तलाक्षोदा एवं परित्यक्ता की इस्तिती में सक्षम इस्तर से जारी आदेश डिक्री की जो चाया प्रती है फोटो कॉपी है और आविदन में पुनर करने की गोशना जो है वो आप लोग करेंगे ठीक है सेवन्त है विसेश योगिजन होने का प्रमाण पत्र सक्षम इस्तरी चिकिस सा अधिकारी द्वरा जारी किया होना चाहिए यहाँ पर जो है 11 नंबर जो है यहाँ पर आपका सेलेक्शन जो है किस तरीके से होगा तो तरीकतालिका प्रमाण पत्र किसी ने ब्रेड किया है यह एंटीट किया है यह डी पी ऐसी डिप्लोमा किया है जो भी क्वालिफकेशन आपकी मैक्जीमम है वो आपको उसमे लगानी है साथ में आपका जो है वोटर आइडी रासन काड जन आधार कार्ड फीक है मूल निवा प्रमाण पत्र, विवहा पंजियन और अगर आफ किसी भी आरक्षित वर्ग से हैं तो उसका प्रमाण पत्र अल्पसंख्यक वर्ग दिव्यांग जन होने का प्रमाण पत्र वो आप लोग लगा सकते हैं अगर आपके पास आश्शा सहयोगनी के रूप में एक वर्स का जो है वो कारे का अनुवव है तो यह जो है वो आप लोगों के लिए और भी अच्छा रहने वाला है क्योंकि यहां कोई भी आपका एक्जाम नहीं है नहीं कोई इंटर्विव है मेरिट के बेस पर जो है वो आपका सेलेक्शन होगा जिसके जितने वेज की स्व़ प्रमानित प्रती ठीक है फोटो कॉपी लगानी है आपको अनिवारे जो है वो आप लोगों को application form के साथ सलगन करनी है application form जो है आपको कहां पर मिलेगा तो 13 number देखो आविधन form जो है संबंदित block मुख्य चिकिस्सा अधिकारी कार्याले से निश्युल और आविदन फॉर्म आप लोगों को अच्छे से भर लेना है, फोटो लगा लेनी है, जितने भी आपके पास maximum प्रमाण पत्र हैं, अधिक्तम प्रमाण पत्र हैं, वो सबी आप उसमें जो है, attach कर दें योग्या बरती अपना पून बरावा आविदन पत्रों सलगन दस्तावेजों के साथ दो प्रतियों में, तो आपको दो प्रतियां यानि की डबल जो है सेट लगाने हैं, इसमें संबंदित ब्लॉक मुखे चिक्ष्या अधिकारी कारेलियों में, या तो खुद जो है वो जमा करवाया है, यहीं पर जाकर, या फिर आप रजिस्टर डांक अगर आप दूर रह रहे aja हैं, ठीक है, और आप नहीं जा सकते हैं, तो आप रजिस्टर डांक त्वरा विज्ध्यप्ति जारे होनी की तिति से दिनाक 5-8-2023 तक जमा किये जा सकते हैं, तो 5 अगस्त जो है वो website alvar.rajistan.government.in तो complete जानकरी जो है वो मैंने आप लोगों को दे दी है समय से पहले आविधन कर दें यदि आप interested हैं तो thank you